नमस्कार, आप सभी का स्वागत है Bhagyam में। मैं हूं पंडित चंद्रशेखर शर्मा। दर्शकों, सबसे पहले हम बात करते हैं आज के दिन के पंचांग की। आज दिनांक है 25 जुलाई सन 2023, विक्रम संवत 2080 चल रहा है। श्रावण मास है, शुक्ल पक्ष है, वर्षा ऋतु है, तिथि आज की सप्तमी है और आज का वार है मंगलवार। आज के नक्षत्र की बात करें तो चित्रा नक्षत्र रात्रि बारह बज के तीन मिनट तक है, आगे स्वाति नक्षत्र है। योग सिद्ध है दोपहर बाद तीन बज के एक मिनट तक, आगे साध्य योग है। योग की दृष्टि से आज का दिन बहुत ही शुभ और योग कारक है, इसका पूरा पूरा सदुपयोग करें। करण वनिज है दोपहर बाद तीन बज के दस मिनट तक, आगे विष्टिकरण रहेगा। सूर्योदय का समय दर्शकों सुबह पांच बज के अड़तीस मिनट का था और सूर्यास्त का समय शाम सात बज के सोलह मिनट का है। आज का राहु काल दोपहर बाद तीन से साढ़े चार बजे के बीच रहेगा, इसे पूरी तरीके से टाल दीजिएगा। इसमें कोई शुभ कार्य नहीं करते हैं और लंबी यात्रा पे नहीं निकलना चाहिए। अभिजित मुहूर्त आज दोपहर बारह से बारह बज के चौवन मिनट के बीच में है। दिन में दो बार दुष्ट मुहूर्त भी रहेंगे। ये हैं सुबह आठ बज के इक्कीस मिनट और सुबह नौ बज के सोलह मिनट। आज का दिशाशूल दर्शकों उत्तर दिशा में है, तो पहली कोशिश तो ये करें कि उत्तर दिशा की यात्रा को टाल दें, लेकिन जाना बहुत जरूरी है तो इसका परिहार करके निकलें। तो ऐसी स्थिति में आपको उत्तर दिशा की ओर मुख करना है, थोड़ा सा गुड़ का टुकड़ा खाना है और पांच कदम पीछे चलना है। और जब ये पूरी प्रक्रिया आप करें तो अपने हृदय में अपने इष्ट या भगवान श्री राम का ध्यान करते रहें, उनसे प्रार्थना करें कि मैं दिशाशूल की ओर जा रहा हूं, मेरे साथ रहें और यात्रा को सुरक्षित बनाएं। ऐसा करेंगे तो दिशाशूल भी नहीं लगेगा, यात्रा सुरक्षित रहेगी, कार्य सिद्ध होंगे। आज का शुभ समय दर्शकों, यानी आज के दिन का सदुपयोग करने का जो समय है वो है सुबह नौ बज के दस मिनट से दोपहर दो बजे तक, फिर दोपहर बाद चार बज के तीस मिनट से शाम पांच बज के तीस मिनट तक। ये दोनों कालखंड बाकी पूरे दिन की अपेक्षा ज्यादा शुभ है, योग कारक है। इस दौरान आप अच्छे एफर्ट्स कीजिए तो सक्सेस की संभावना यानी अच्छे रिजल्ट की संभावना बहुत ज्यादा रहेगी। आज की चंद्र राशि दर्शकों कन्या है, सुबह ग्यारह बज के तेरह मिनट तक, आगे चंद्रमा तुला राशि में प्रवेश कर जाएंगे, जिससे आज का ये दिन सभी बारह राशियों के लिए कुछ इस प्रकार रहने वाला है। सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि की। मेष राशि वाले व्यापारिक मामलों में आज किसी पर अति विश्वास ना करें और वृष राशि वाले अपने जल्दबाजी में लिए गए निर्णयों से आज नुकसान उठा सकते हैं। वहीं मिथुन राशि वाले सूझबूझ से किसी बड़ी समस्या से बाहर आते हुए दिखेंगे और कर्क राशि वालों के साथ कोई बहुत ही निकट का व्यक्ति धोखा कर सकता है, तो आप सावधान रहें। ऐसे ही सिंह राशि वाले अपने कुटुंब के समान उम्र के व्यक्तियों से पाएंगे सपोर्ट सिस्टम और कन्या राशि वाले बहुत ही प्लानिंग के साथ बढ़ेंगे आगे, ठोस काम करेंगे आज। और तुला राशि वाले किसी व्यापारिक संकट या आर्थिक समस्या से आएंगे बाहर। वहीं वृश्चिक राशि वाले अपने निवेशों को सोच समझ कर करें, जल्दबाजी से व्यवस्था बिखर सकती है। और धनु राशि वाले अपने बिजनेस में पाएंगे बढ़त, किसी लोन के लिए अप्लाई किया था तो आज आ सकती है आपको पॉजिटिव गुड न्यूज।
और मकर राशि वाले बहुत ही तेज गति से सफलता प्राप्त करेंगे, हर क्षेत्र में मिलेगा आपको सहयोग। कुंभ राशि वाले अपने स्वास्थ्य को देखें कि कुछ सुधार होगा और अवसाद से भी आप बाहर आएंगे। और मीन राशि वाले ध्यान रखें कि बहुत ज्यादा घूमना फिरना, बाहर का खाना आज आपको बीमार कर सकता है। दर्शकों, अब करते हैं आज के दिन की ज्ञान चर्चा, जो हमारी आपकी अंत्यदृष्टि प्रज्ञा को जागृत करेगी। फिर आगे समझेंगे उन विशेष उपायों को जो जीवन को सुगम, सुरक्षित, सुंदर और सफल बना देते हैं। अंत में करेंगे आज के दिन की ज्योतिष मंत्रणा और समाधान। दर्शकों, आज की ज्ञान चर्चा में हम समझेंगे कुछ साधारण से ज्योतिष सूत्रों को जो हम सभी के लिए बहुत ही आवश्यक है और जीवन में बहुत ही लाभदायक भी है, यानी हमारी डे टू डे लाइफ में काम आने वाली चीज है। दर्शकों, ज्योतिष में सभी राशियों की दिशाएं निर्धारित की गई है, जैसे कि मेष, सिंह और धनु राशि की दिशा पूर्व है, वृष, कन्या और मकर की दिशा दक्षिण है, ऐसे ही मिथुन, तुला और कुंभ की दिशा पश्चिम है और कर्क, वृश्चिक और मीन की दिशा उत्तर है। अब ये समझते हैं कि राशियों की दिशा जानने से हमारा क्या लाभ है। तो ये मुहूर्त शास्त्र में सबसे अधिक प्रयोग होने वाला सिद्धांत है कि जिस भी दिशा में यात्रा करनी हो, यदि उस दिशा के लग्न में की जाए तो यात्रा निश्चित रूप से सफल होती है। इस बारे में शास्त्र कहता है कि दिग्द्वार भे लग्न गते प्रशस्ते यात्रार्थ दात्री जयकारणी चय। इसके अतिरिक्त एक तरीका और है यात्रा की सफलता को निर्धारित करने का कि जिस दिशा में यात्रा करनी हो, यदि उस दिशा की राशि में चंद्रमा है तो निश्चित सफलता मिलती है। इस संबंध में शास्त्र कहते हैं कि हरंती सकल दोषम चंद्रमा सम्मुखस्थ। इसका अर्थ यह है कि जब हम चल रहे हों, जिस दिशा में यात्रा कर रहे हों, उससे संबंधित राशि के अंदर अगर चंद्रमा आज उपस्थित है तो उस दिशा की यात्रा बहुत ही मंगलमय रहती है और सारे दोषों का हरण करके सफलता दिलाती है। तो आप इस चीज को, इस फॉर्मूले को, इस प्रयोग को करके देखिए अपने जीवन में कि कैसे उससे आपकी सफलता के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो ये है आज की ज्ञान चर्चा का सार। अब बात करते हैं उन विशिष्ट उपायों पर जो सभी प्रकार की आपकी समस्याओं के सरल समाधान कर देते हैं और जिन्हें करके सफलता की ओर आप दृढ़ता से, कॉन्फिडेंस से, पॉजिटिवली अग्रसर होते हैं। सबसे पहले बात करते हैं उनकी जिनका जन्मदिन है। तो जिन जिन का जन्मदिन है, आज आप एक सजल नारियल यानी पानी वाला नारियल लेकर हनुमान जी के मंदिर जाएं। उस नारियल पे सबसे पहले आपको एक स्वास्तिक बनाना है सिंदूर से, और इसे आप हनुमान जी को अर्पित कर वहीं मंदिर में बैठें और सुंदरकांड का एक पाठ करें। और वापसी में जब घर आएं तो चार वृद्ध लोगों को भोजन करवाते हुए आएं। ऐसा अगर आप करेंगे तो हनुमान जी की असीम कृपा होगी और आने वाला वर्ष पूरा सुख, शांति, सुकून और ईश्वरीय कृपा के साथ बीतेगा।
ऐसे ही दर्शकों, नेत्रों की रोशनी अगर कम हो जाती है या फिर बहुत ज़्यादा वीकनेस आ रही है आपकी आंखों में, आपको चश्मा चढ़ गया है या कोई एलर्जी आंखों में, तो देखें कि जन्म पत्रिका में सूर्य और चंद्रमा की स्थिति कैसी है। साथ ही पत्रिका के द्वितीय भाव और द्वादश भावों का अध्ययन भी हो, जिससे भाव शुद्धता या दोषों का ज्ञान हो सके। इसके अतिरिक्त नित्य भगवान सूर्य को अर्घ, सूर्य नमस्कार, उगते हुए सूर्य पैत्राटक और सूर्य भेदी प्राणायाम और आदित्य हृदय स्तोत्र के 5 पाठ और चाक्षुष उपनिषद के 11 पाठ करने से नेत्रों के विकार दूर होते हैं, नेत्र ज्योति में वृद्धि होती है। इसके साथ साथ एक छोटा सा लेकिन बहुत ही सटीक प्रयोग आप नित्य करते हैं तो बहुत ही शीघ्रता से नेत्रों को आरोग्य प्राप्त होता है, आंखों की रोशनी वापस ठीक होने लगती है। आपको करना सिर्फ ये है कि नित्य भोजन के बाद, यानी भोजन जब कर चुके हो, अंत में इस विशेष मंत्र को अंजलि में जल भरकर 9 बार जपना है और इस जल से अपने नेत्र धोने हैं। इससे आप बहुत ही शीघ्र स्वस्थ नेत्र पाएंगे, नेत्र ज्योति बढ़ जाएगी। मंत्र इस प्रकार है, ध्यान से समझिएगा। श्रेजातश्च सुकन्याश्च च्वनम शक्र भश्यक भोजनान्ते स्मरेतस्य तस्य नेत्रम न नश्यति। मंत्र को फिर से समझे। श्रेजातश्च सुकन्याश्च च्वनम शक्र भश्यक भोजनान्ते स्मरेतस्य तस्य नेत्रम न नश्यति। सिर्फ 9 बार बोलना है, जल से अपने नेत्र धोने, सुबह शाम कीजिए, फिर चमत्कार देखिए कुछ ही दिनों में। ऐसे दर्शकों, वो लोग जिनको खेतों में, जंगलों में, बियावान स्थानों पर काम करना होता है, रात्रि शयन भी वहीं होते हैं, जैसे कि हमारे किसान भाई हैं या जो किसी, किसी साइट पे काम करते हैं, सड़क बनती है वहां काम करते हैं जंगलों में, ऐसी स्थिति में सर्प या ऐसे कोई विषैले जंतुओं से बहुत ज्यादा परेशान रहते हैं। इस स्थिति में दर्शकों कभी भी सर्प की हत्या नहीं करनी चाहिए, क्योंकि एक तो प्रकृति का संतुलन आप बिगाड़ते हैं इस क्रिया से, यानी सर्प को मारकर, और दूसरा आप अपनी ही जन्म पत्रिका का पंचम भाव राहु से कनेक्ट कर देते हैं। राहु सर्प का प्रतिनिधित्व करता है और पंचम भाव जब हमारे उससे कनेक्ट हो जाते हैं तो निश्चित रूप से अपनी संतान को भारी कष्ट आता है, हमारी बुद्धि भी विपदा में पड़ जाती है, जो भी निर्णय हम लेते हैं वो गलत लेते हैं। और वैसे भी अभी श्रावण अधिक मास में तो नाग जाति के प्रति आपकी श्रद्धा विशेष रहनी चाहिए। तो ऐसी परिस्थितियों में जो लोग रहते हैं, काम करते हैं, उनको चाहिए कि मात्र 27 बार इस बहुत ही विशिष्ट गोपनीय मंत्र का नित्य जाप कर लिया करें। फिर आपको सर्प भय बिल्कुल नहीं रहेगा, नागकुल का कोई भी विषधर आपके आसपास भी नहीं आएगा। मंत्र ध्यान से समझिएगा, 27 बार रोजाना इसका जाप करना है। मंत्र इस प्रकार है: ओम ह्रीम गरुड़ ह्रीम हंस सर्व सर्प जातिना मुख बंधम कुरु कुरु स्वाहा। फिर से समझते हैं, ओम ह्रीम गरुड़ ह्रीम हंस सर्व सर्प जातिना मुख बंधम कुरु कुरु स्वाहा। ये आप करके देखिए, कुछ ही दिनों में आप देखेंगे कि इसका प्रभाव आपके प्रतिदिन के जीवन में, यानी आपकी जो डेली लाइफ है उसमें दिखने लग जाएगा। आप अपने आप को, को सुरक्षित महसूस करेंगे, इसकी एनर्जी आपको खुद फील होगी।
तो दर्शकों, ये थे आज के वो विशिष्ट उपाय जो आपकी बहुत बड़ी समस्याओं का अंत कर रहे हैं, आपकी मनोकामनाएं भी पूरी कर रहे हैं। अब बात करते हैं आपके सवालों की। आपके सवालों में आज हमारे पास जन्म पत्रिका आई है हमारी दर्शक दीक्षा जी की जयपुर से। 15 नवंबर सन 2005 का इनका जन्म है, सुबह पांच बज के बीस मिनट जयपुर। प्रश्न किया है, कैरियर किस दिशा में रहेगा? देखिए दीक्षा जी, आपके तुला लग्न की जन्म पत्रिका है, मेष राशि है, तो संतुलित अच्छे राजयोग से युक्त आपकी जन्म पत्रिका है और नवमांश पत्रिका यानी डी नाइन चार्ट आपका दर्शा रहा है कि आप मेडिकल क्षेत्र की तैयारी करें। चिकित्सा के अलावा आप फार्मा में या नर्सिंग में भी अपना कैरियर बना सकती हैं, यानी डॉक्टर भी बन सकती है, नर्सिंग में भी जा सकती हैं, या फार्मा यानी कि दवाइयों के संबंधित करियर भी आप बना सकती हैं। अभी आपके करियर के निर्माण का ही योग चल रहा है जो अनवरत 2038 तक चलता रहेगा, यानी आने वाले 15 साल बहुत अच्छे हैं, आपका करियर सेट भी होगा और बहुत ज़्यादा बड़े लेवल पे आप जा सकती है। शुभ फल प्राप्ति के लिए नित्य भगवान सूर्य को अर्घ दीजिए, विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ कीजिए और बुध ग्रह के 7 गुना जाप करवाकर एक पन्ना पहन लीजिए। इससे आपको बहुत लाभ होगा, आगे से आगे जीवन में आपके अड़चने हटती जाएंगी। आज की दूसरी जन्म पत्रिका हमारे पास आई है हमारे दर्शक मुकेश शर्मा जी की झुंझुनू से। 17 मार्च सन 1990 का इनका जन्म है, सुबह नौ बज के चौबीस मिनट झुंझुनू। प्रशासनिक सेवा के योग हैं क्या? वर्तमान में भी हम अभी सरकारी नौकरी में, यानी अभी ये सरकारी नौकरी में है, आगे कोई बड़ी जॉब के लिए पूछ रहे हैं। देखिए मुकेश जी, आपका मेष लग्न है और लग्नेश मंगल दशम भाव में उच्च राशि में बैठे हैं, जिससे ये तो तय है कि आपको बहुत ही अच्छा सरकारी पद प्राप्त होना है। इसके साथ ही भाग्येश गुरु और कर्मेश शनि का आपस में सीधा दृष्टि संबंध बन रहा है, जो राजयोग को और भी ज्यादा प्रबल कर रहा है। अप्रैल से सितंबर सन 2025 के बीच में या फिर अक्टूबर 2026 से अगस्त 2027 के बीच में आपको बड़ी सफलता मिल जाएगी। उत्तम फल प्राप्ति के लिए और कोई अड़चन ना आए इसके लिए सूर्य, गुरु और चंद्रमा के साथ साथ गुना आप जाप करवा लीजिए, अच्छा सा माणिक्य आप धारण कर लीजिए, फिर आपकी मनोकामना निश्चित रूप से पूरी होगी। तो दर्शकों, ये था aaj ka panchang, आज के विशिष्ट उपाय और ज्ञान चर्चा। मैं पंडित चंद्रशेखर शर्मा ये आशा करता हूं कि बताए उपायों को सही विधि, सटीक समय और अटूट श्रद्धा के साथ कर आप पूरा पूरा लाभ उठाएंगे और जो ज्ञान चर्चा सत्संग हमने किया इसे जीवन में उतारेंगे और धीरे धीरे आपका जीवन शिवमय, सत्यमय और आनंदमय होता जाएगा। मैं महादेव से प्रार्थना करता हूं कि जब आप हमारे बताए हुए उपाय करें तो आपके कष्टों का निवारण हो और मनोकामना पूर्ति अवश्य हो। साथ ही एक निवेदन है कि श्रावण मास में वृक्षारोपण अधिक से अधिक संख्या में करें और जो प्रकृति भगवती हमारे सामने उपस्थित है इनकी सेवा हमसे होती रहे, ये प्रयास कीजिए आप। और कार्यक्रम में बने रहने के लिए बहुत बहुत साधुवाद। भगवती आप सबका कल्याण करे। जय आदिशक्ति।
गुड मॉर्निंग, मैं हूं दीप्ति शर्मा और आप सभी का स्वागत करती हूं आज इतनी खूबसूरत सुबह News18 के हमारे इस खास कार्यक्रम Bhagyam में और Bhagyam के भी इस विशेष सेगमेंट में, जहां पर आप और हम हर रोज ऑरेकल कार्ड के जरिए जानते हैं कि आज का हमारा दिन कैसा गुजरने वाला है और हम ऐसा क्या करें, किन बातों को करना अवॉइड करें जिससे आज के दिन को हम और भी खूबसूरत और बेहतरीन बना सकते हैं। और इसके लिए हम 1 से लेकर 9 मूलांक तक की डिवाइन गाइडेंस लेते हैं और वो भी हमारे ऑरेकल कार्ड से। कौन सी रीडिंग रहने वाली है आपकी, कौन सा होगा आपका मूलांक, यदि आपको नहीं पता है तो एक एग्जाम्पल देखिए आपको बताना चाहूंगी कि अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ है 22 यानी कि 22, तो 2 और 2 को जब आप जोड़ते हैं तो जोड़ आता है नंबर 4, तो 4 होगा आपका मूलांक। और आज की तारीख है 25 जुलाई 2023। आज की जो तारीख है 25 यानी कि 25, इससे जब हम जोड़ेंगे तो जोड़ आएगा नंबर 7। 7 है आज की तारीख का मूलांक और जिसके स्वामी है केतु। तो आज क्या इंपैक्ट पड़ने वाला है 1 से लेकर 9 मूलांक तक के जातकों पर, आइए हम जानते हैं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आज मैं आपको एक रामबाण उपाय बताने वाली हूं कि परेशानी आपकी किसी भी प्रकार की हो, अगर आपकी आर्थिक परेशानी है, अगर किसी प्रकार की भय की परेशानी है, any kind of problem if you have, एक सिंपल सा सोल्यूशन आपको करना है। क्या करना है, आपको 21 दिन का संकल्प लेना है, 21 डेज का। किस चीज का? हनुमान चालीसा का, कि आप एक दिन में 11 बार हनुमान चालीसा और एक बार बजरंग बाण करके आप उसे पूर्ण करेंगे। इस प्रकार 21वें दिन जो है आप उस दिन क्या करेंगे, 7 जायफल से आप हनुमान जी को उनका हवन करेंगे और साथ ही साथ आप नारियल से यानी कि खोपरे से। ऐसा जब आप करेंगे तो आप देखेंगे कि ऑटोमेटिकली 21 डेज के भीतर भीतर आपकी जो एनर्जीज हैं वो बहुत ज़्यादा चेंज हो जाएंगी, बहुत पॉजिटिव हो जाएंगी, आपके अंदर एक करेज आ जाएगा, एक हिम्मत आ जाएगी और आपकी जो प्रॉब्लम है ना वो भी हनुमान जी की कृपा से काफ़ी हद तक जो है वो सॉर्ट आउट हो जाएगी। और 21 दिन जब आपके पूर्ण होंगे तब तक तो कुछ भी हो सकता है। तो कहीं ना कहीं देखिए कलयुग में जो हनुमान जी की ऊर्जा है वो बहुत ही ज़्यादा सजीव है और कई जगहों पर उनको प्रैक्टिकली, अ, लोगों ने महसूस किया है। हो सकता है कि जब आप इस कार्य को करें, इस अनुष्ठान को करें, तो कहीं ना कहीं आप भी उनकी एनर्जी को महसूस कर पाएं। हो सकता है कि कुछ लोगों के लिए शुरुआत में थोड़ा सा चैलेंजिंग हो, लेकिन जब आप इसे करेंगे तो आपको इसके रिजल्ट खुद ही दिखाई देंगे। आप इसे अकेले भी कर सकते हैं और अपने परिवार के साथ मिलके भी कर सकते हैं। आप सभी का कल्याण हो। आइए दोस्तों, कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं और जानते हैं मूलांक 1 के लिए मां भगवती हमें आज क्या गाइड कर रही हैं आज 25 जुलाई 2023 के लिए।
और मूलांक एक के लिए हमें गाइड किया जा रहा है, फर्टिलिटी का कार्ड है। आपको कहा जा रहा है आज का दिन आपका बहुत अच्छा है। कहीं ना कहीं आज के दिन आप जो भी कोई कार्य आरंभ करेंगे, अगर आप व्यवसायिक तौर पे कुछ नई चीज़ शुरू करना चाहते हैं, कोई नया प्रोजेक्ट आप स्टार्ट करना चाहते हैं, एनीथिंग जो भी कुछ आज आप करेंगे वो लॉन्ग टर्म आपको बेनिफिट देगा। फिर चाहे आप एक नए संबंध की अगर शुरुआत करेंगे तो वो भी आज के दिन हो सकता है। खासी तौर पर कुछ फैमिलीज में जहां पर कि आप फैमिली प्लानिंग कर रहे थे फॉर बेबी, तो वहां पर भी आपको संतान पक्ष की ओर से एक खुशखबरी आपको मिल सकती है। आइए जानते हैं मूलांक दो के लिए हमें हमारी माँ भगवती क्या गाइड कर रही हैं आज 25 जुलाई 2023 के लिए। और मूलांक दो के लिए हमें कहा जा रहा है सॉसरस का कार्ड है। आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन जो आपकी मैजिकल पावर है, guys I believe in magic and actually it happens. जब आपकी सोच पॉजिटिव होती है तो आप कुछ भी कर पाने में सक्षम होते हैं। तो आपको क्या कहा जा रहा है? आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन मूलांक दो के जातकों की जो ऊर्जा है वो बहुत ज़्यादा सकारात्मक है और सकारात्मक पॉजिटिव होने के साथ साथ बहुत पावरफुल भी है। अब इस पावरफुल होने का मतलब है कि आप जो भी कुछ चाहेंगे आप उसे प्राप्त कर सकते हैं, आप उसे डेवलप कर सकते हैं, उसे पा सकते हैं। इसका मतलब आज आपकी जो मैनिफेस्टेशन एनर्जीज हैं, मैनिफेस्टेशन जो टेक्निक, आपकी जो पावर है वो बहुत ज़्यादा पावरफुल है। आइए जानते हैं मूलांक तीन के लिए हमें हमारी माँ भगवती आज क्या गाइड कर रही हैं 25 जुलाई 2023 के लिए। और मूलांक तीन के लिए हमसे कहा जा रहा है लीप ऑफ फेथ का कार्ड है। आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन आपको कुछ नया एडवेंचरस आप ट्राई कर सकते हैं, कुछ रिस्क टेकिंग चीजें आप ट्राई कर सकते हैं, कोई एक ऐसा कार्य आप शुरू कर सकते हैं, कोई ऐसे प्रोजेक्ट में आप हाथ डाल सकते हैं जिसकी जानकारी आपको पहले कभी भी नहीं थी और सडनली आपके सामने आया, लेकिन आपको बहुत हैपनिंग सा लगा तो आपने हाँ कर दिया। तो इस प्रकार की परिस्थिति आज आपके साथ हो सकती है। तो आज का दिन जो है अच्छा है। डिवाइन आपको कह रहे हैं अगर आपको कोई निर्णय लेना है, अगर आपको कोई महत्वपूर्ण कार्य करना है, विशेष तौर पर कि अगर आपको इन्वेस्टमेंट करना है तो बिल्कुल करें। आज का दिन आपका बहुत अच्छा है, भरोसा रखें परमात्मा के ऊपर। और अगर मूलांक तीन के कुछ जातक किसी भी प्रकार से परेशान है तो डिवाइन आपको ये कह रहे हैं कि भरोसा रखें, विश्वास रखें अपने आप पर और परमात्मा पर, जरूर परिस्थितियां सकारात्मक होंगी। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक चार के लिए हमें माँ भगवती आज क्या गाइड कर रही हैं आज 25 जुलाई 2023 के लिए। और मूलांक चार के लिए हमसे कहा जा रहा है मेडिसिन वुमेन का कार्ड है। आपको कहा जा रहा है कि आपकी एनर्जीज बहुत अच्छी हैं, आपकी एनर्जीज बहुत अच्छी हैं, लेकिन कहीं ना कहीं आप उसका सदुपयोग नहीं कर पा रहे हैं। तो आज के दिन आपको क्या होगा, आपको डिवाइनली हीलिंग प्राप्त होगी। आज के दिन आपके ब्लॉकेजेस रिमूव होंगे सो that कि आप अपनी टैलेंट का, अपनी ऊर्जा का सदुपयोग कर सकें। आपके जो थॉट प्रोसेस हैं वो आज बहुत पॉजिटिव दिशा, दिशा में जाएंगे। कुल मिला के आज का दिन अच्छा है। आज का दिन आपको कुछ बेहतर महसूस होगा। आपके कार्य क्षेत्र में शारीरिक रूप से, मानसिक रूप से आप पहले से ज़्यादा बेटर और हील्ड महसूस करेंगे। और आप जब अच्छा फील करेंगे तो देखना आपके आसपास की परिस्थितियां हैं ना, वो भी बदलेंगी। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक पांच के लिए मां भगवती हमें आज क्या गाइड कर रही हैं। आज 25 जुलाई 2023 के लिए और मूलांक पांच के लिए हमसे कहा जा रहा है, इनर विजडम का कार्ड है, आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन सबसे पहली चीज आपको कंफ्यूज नहीं रहना है। जितना ज्यादा कंफ्यूजन उतना ज्यादा अपना नुकसान। तो कहीं ना कहीं आज के दिन बिल्कुल कंफ्यूज ना हो। और अगर ऐसी कोई परिस्थिति आती है कि आपको कोई डिसीजन लेना है या फिर आपको कोई इंपॉर्टेंट काम करना है लेकिन आपको समझ में नहीं आ रहा आप क्या करें, तो अपने आप को एकदम शांत माहौल में लेके जाएं, अपना फेवरेट म्यूजिक सुनें, इंस्ट्रूमेंटल कोई मेडिटेशन का म्यूजिक लगाएं, अपने आप को पूरी तरह से रिलैक्स करें। और वो रिलैक्स आपको कैसे करना है कि श्वास लेनी है, गहरी छोड़नी है, जितने ज़्यादा गहरी हो सके, यहाँ तक कि आपके नाभि चक्र तक आए, उतना आप करने का प्रयास कीजिए। और उसके बाद अपने आप से प्रश्न कीजिए, परमात्मा से प्रश्न कीजिए और जो पहला थॉट आए उसके ऊपर आप आगे बढ़ जाइए। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक छह के लिए हमें मां भगवती आज क्या गाइड कर रही हैं 25 जुलाई 2023 के लिए। और मूलांक छह के लिए हमसे कहा जा रहा है, प्योरिफिकेशन का कार्ड है, आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन की जो आपकी एनर्जीज हैं, आपका जो ऑरा है, उसे आपको क्लीन करने की ज़रूरत है। आपके ऑरा की जो एनर्जीज हैं वो उतनी अच्छी आज दिखाई नहीं दे रही हैं। आज आपको अपने ऊपर काम करने की ज़रूरत है। आज आप एक छोटा सा प्रोसेस करें घर पे जाके कि आप एक बकेट के अंदर, अगर बाथ टब हो तो ज़्यादा बेटर है, नहीं तो बकेट के अंदर आपको क्या करना है, गर्म पानी भरना है, इतना जहाँ तक कि आपकी पूरी पिंडलियाँ जो हैं वो उसके अंदर रह सकें। आपको उसके अंदर नमक डालना है, कम से कम आधा कप नमक। आप सेंधा नमक डालें ज़्यादा बेटर है, नहीं है तो नॉर्मल नमक जो आपके खाने का है उसको भी आप डाल सकते हैं। आप अपने पास जो है कोई भी ऐसी धुन, कोई मंत्र, कोई ऐसा म्यूजिक आप प्ले करें जो कि आपको दिल से बहुत सुकून देता हो। और आपको क्या इंटेंशन करना है कि जो भी आपके आभा मंडल की नेगेटिविटी है वो आपके पैरों के माध्यम से उस पानी के भीतर जा रही है। कुछ ही देर में आप देखेंगे, 10 मिनट 15 मिनट आपको करना है, कुछ ही देर में आप देखेंगे कि पानी का जो कलर है वो चेंज हो जाएगा। तो उस पानी को आप हाथ ना लगाएं और सीधे आप उसे फ्लश कर दें।
आइए जानते हैं मूलांक सात के लिए हमें माँ भगवती आज क्या गाइड कर रही हैं 25 जुलाई 2023 के लिए। और मूलांक सात के लिए हमसे कहा जा रहा है इनर विजडम का कार्ड है, मैं एक कार्ड और निकालना चाहूंगी मूलांक सात के लिए, और माँ सरस्वती का कार्ड आया है। आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन स्पेशली आपको जो है बहुत ज़्यादा माइंड नहीं लगाना है, बल्कि आपको लॉजिकल नहीं रहना है, अपने दिल से सोच के कोई भी डिसीजन लेना है, बहुत ज़्यादा आपको हड़बड़ाना नहीं है। माँ सरस्वती की कृपा आपके ऊपर है। आज के दिन अगर आप कोई भी काम बहुत ही शांत भाव से और आप आ, कहीं ना कहीं क्रिएटिविटी से करेंगे, अगर आपका जो भी प्रोफेशन है, अगर आप उसके अंदर किसी प्रकार की क्रिएटिविटी को इन्वॉल्व करते हैं तो आप भीड़ से अलग रह पाएंगे। कुल मिला के आज का दिन बहुत अच्छा है अगर आपने इस एनर्जी का उपयोग अपने करियर में सही दिशा में किया तो आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक आठ के लिए हमें माँ भगवती आज क्या गाइड कर रही हैं आज 25 जुलाई 2023 के लिए। और मूलांक आठ के लिए हमें गाइड किया जा रहा है इंडिपेंडेंट का कार्ड है। आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन आपको जो भी कोई डिसीजन लेना है, जो भी कोई काम करना है, उसमें दूसरों पर बिल्कुल भी आप आश्रित ना रहें। जितना ज़्यादा दूसरों के ऊपर आप आश्रित रहेंगे उतना ही ज़्यादा आप अपना नुकसान कर बैठेंगे। जितना ज़्यादा आप स्वतंत्र विचारधारा के साथ काम करेंगे, जितना ज़्यादा आप खुद के सोच सोच से काम करेंगे, अपने दिमाग से चलेंगे, उतना ही आपके लिए अच्छा है। दूसरों पर आश्रित ना रहें, ना ही दूसरों से इन्फ्लुएंस होकर कोई भी काम करें। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक नौ के लिए हमें माँ भगवती आज क्या गाइड कर रही हैं 25 जुलाई 2023 के लिए। और मूलांक नौ के लिए हमसे कहा जा रहा है इंडिपेंडेंट का कार्ड कार्ड जो है वो रिपीट हुआ है। और मूलांक नौ के जातकों से कहा जा रहा है कि आज के दिन आपको कोई भी निर्णय लेने से पहले किसी दूसरे से नहीं पूछना है। आपको जो भी कोई डिसीजन लेने हैं आप अपने थॉट प्रोसेस से लें। साथ ही साथ आज आप जितना ज़्यादा करेजियस रहेंगे उतना ही ज़्यादा आप प्रभावशाली आज अपने कार्य क्षेत्र में दिखाई देंगे। कहीं ना कहीं आपका जो इंडिपेंडेंट नेचर, जो आपके स्वतंत्र विचारधाराएं हैं, वही जो है लोगों को आज आपकी तरफ आकर्षित करने वाली है। आपका दिन शुभ हो। दोस्तों, ये थी रीडिंग हमारी एक से लेकर नौ मूलांक तक की। हम परमात्मा से प्रार्थना करते हैं आप हमेशा खुश रहें, स्वस्थ रहें, आप सभी का मंगल हो। मिलूंगी आपसे हमारे अगले एपिसोड में, तब तक के लिए आप सभी के भीतर बैठे परमात्मा को मेरा प्रणाम।